हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम Medival History में अकबर के इतिहास को पढ़ेंगे। यह हमारा Medival History से संबंधित अठारहवां टॉपिक है। आप इससे पहले के टॉपिक हमारी प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो चलिए चलते हैं सेशन की ओर। मुगल साम्राज्य का समयकाल 1526 से अठारह ईस्वी के मध्य में था। आज हम मुगल साम्राज्य में अकबर के बारे में पढ़ेंगे। अकबर का समयकाल 1556 से 1605 ईस्वी के मध्य में था। आज की इस वीडियो में हम अकबर के प्रारंभिक जीवन, पानीपत के द्वितीय युद्ध, अकबर के द्वारा लड़े गए महत्वपूर्ण युद्ध व प्रमुख कार्यों को, अकबर के नवरत्न, उसके द्वारा किए गए प्रमुख कार्यों को और अकबर से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य को जानेंगे। सबसे पहले हम अकबर के प्रारंभिक जीवन को पढ़ेंगे। अकबर का जन्म 1542 ईस्वी में अमरकोट के राजा बीरसाल के महल में हुआ था और यह महल पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। अकबर की माता का नाम हमीदा बानो बेगम था, जो कि शिया गुरु मीर बाबा या शेख अली की पुत्री थी और उसके पिता का नाम हुमायूं था। अकबर की धाई माँ माहम अनगा थी और उनका पुत्र आदम खां था। अकबर की बचपन का नाम जलाल खां था। अकबर की बचपन का नाम क्या था? जलाल खां। अकबर का जन्म 1542 ईस्वी में अमरकोट के राजा बीरसाल के महल में हुआ था। इसकी माता का नाम हमीदा बानो बेगम और पिता का नाम हुमायूं था। अकबर की धाई माँ माहम अनगा थी और अकबर की बचपन का नाम क्या था? जलाल खां। तीन वर्ष की आयु में अकबर अक्सरी के संरक्षण में कंधार में था। नौ वर्ष की आयु में अकबर को पहली बार गजनी की सूबेदारी प्राप्त हुई थी। गजनी में अकबर का संरक्षक मुनीम खां था। अकबर को हुमायूं ने सरहिंद युद्ध जीतने के बाद 1555 ईस्वी में युवराज घोषित किया था। अकबर को 1555 ईस्वी में युवराज घोषित किया गया था। युवराज अकबर का संरक्षक बैरम खां था। बैरम खां 1556 से 1560 ईस्वी तक अकबर का संरक्षक रहा था। बैरम खां बदस्का का निवासी था और यह अकबर का प्रधानमंत्री भी था। बैरम खां को प्यार से खानी बाबा भी कहा जाता था। अब हम पानीपत के द्वितीय युद्ध को देखेंगे। पानीपत का द्वितीय युद्ध 1556 ईस्वी में हुआ था। यह युद्ध अकबर और हेमू के बीच लड़ा गया था। इस युद्ध में अकबर की विजय होती है। इस युद्ध के बाद अकबर ने बैरम खां को खान ए खाना की उपाधि दी थी। अब हम हेमू का थोड़ी परिचय जान लेते हैं कि हेमू कौन था।
आदिल शाह ने जब चुनार को अपनी राजधानी बनाया था तो उसने मुगलों को भारत से निकालने के लिए हेमू नामक व्यक्ति को नियुक्त किया था। हेमू आदिल शाह का सेनापति था। इसने अपना साम्राज्य हेमू नामक एक बनिए को दे दिया था। आदिल शाह ने अपना साम्राज्य हेमू नामक एक बनिए को दे दिया था। हेमू को आदिल शाह ने विक्रमादित्य की उपाधि से सुशोभित किया था और हेमू आदिल शाह का प्रधानमंत्री भी था। हेमू को 24 युद्धों में से 22 युद्ध जीतने का श्रेय प्राप्त था। हेमू ने दिल्ली में टर्की बेग को पराजित कर शाही छत्र की उपाधि धारण की थी और अपने नाम के सिक्के भी चलवाए थे। जब हुमायूं की मृत्यु होती है तो हुमायूं की मृत्यु का समाचार सुनकर हेमू उसके राज्य पर अधिकार करने के लिए निकल गया। हेमू ने विक्रमादित्य की उपाधि धारण की। हेमू को अंतिम हिंदू सम्राट माना जाता है। यह चौदहवें नंबर का विक्रमादित्य था। हेमू जब हुमायूं के राज्य पर अधिकार करने के लिए निकला तो हेमू को रास्ते में मुगल शासक अकबर और बैरम खां से युद्ध करना पड़ा। पानीपत का द्वितीय युद्ध पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में होता है, जिसमें अकबर विजय होता है। इस प्रकार यहाँ से अकबर का शासन शुरू होता है। पानीपत को, पानीपत के द्वितीय युद्ध को जीतने के बाद पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में अकबर का राज्याभिषेक चौदह वर्ष की आयु में हुआ और कहाँ हुआ था? पंजाब के कलानौर नामक स्थान पर। बैरम खां ने मिर्जा काबुल कासिम की सहायता से अकबर को बादशाह बनाया था। अकबर ने अकबर बादशाही गाजी की उपाधि धारण की थी और इसी नाम से वह सिंहासन पर बैठा था। अब हम अकबर के द्वारा लड़े गए महत्वपूर्ण युद्ध और उसके द्वारा किए गए महत्वपूर्ण कार्यों को जानेंगे। हम अकबर द्वारा लड़े गए महत्वपूर्ण युद्ध व उसके द्वारा किए गए कार्यों को वर्षों के अनुसार पढ़ेंगे कि उसने किस वर्ष में कौन सा कार्य व कौन सा युद्ध लड़ा। 1560 ईस्वी में अकबर के समय में पेटीकोट का शासन प्रारंभ हुआ। पेटीकोट का शासन 1507 से बासठ ईस्वी तक चला था। इस काल में अकबर की मां महिमा अनगन के पास शासन था। इस शासन को पर्दा शासन भी कहते थे। पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी को मक्का की तीर्थ यात्रा के दौरान पाटन नामक स्थान पर मुबारक खां नामक युवक ने बैरम खां की हत्या कर दी। आगे चलकर अकबर ने बैरम खां की पत्नी सलीमा बेगम से विवाह कर लिया। बैरम खां की हत्या किसने कर दी थी? मुबारक खां ने। पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में ही बैरम खां के बाद अतगा खां अकबर का प्रधानमंत्री बनता है। इसकी हत्या आदम खां ने पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में कर दी। फिर आगे चलकर आदम खां की हत्या अकबर कर देता है। पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में ही अकबर ने मालवा विजय की थी। इस समय मालवा का शासक बाज बहादुर था। इस युद्ध में मुगल सेनापति आदम खां और पीर मोहम्मद थे।
बाज बहादुर की मृत्यु के बाद अकबर बाज बहादुर और रूपमती का मकबरा बनवाता है और इनका मकबरा कहाँ है? रायसेन के सारंगपुर में। इनकी मकबरे का निर्माण अकबर ने पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में करवाया था। इस मकबरे पर बाज बहादुर के मकबरे पर अकबर ने आसिम ए सादिक और रूपमती के मकबरे पर अकबर ने शहीद वफा भी लिखवाया था। यह सभी आपको याद रखना है। पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में अकबर ने आदम आदम खां की हत्या कर दी। आदम खां कौन था? आदम खां अकबर की धाई माँ महिमा अनगा का पुत्र था। पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में ही दास प्रथा का अकबर ने अंत किया। इसने पंजाब में गो हत्या पर प्रतिबंध पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में ही लगाया था और अकबर को हरमदल से मुक्ति कब मिली थी? पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में। पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में अफगान शासक को हराकर अकबर ने चुनार को अपने अधिकार में ले लिया और इस समय मुगल सेनापति कौन था? अब्दुल्ला खां। चुनार विजय के समय मुगल सेनापति अब्दुल्ला खां था। पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में ही जयमल को हराकर मेड़ता को अकबर ने अपने अधिकार में ले लिया और इस समय अर्थात इस युद्ध में मुगल सेनापति सफरुद्दीन था। पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में ही आमेर के शासक भारमल ने अकबर की स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार कर ली। पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में आमेर के शासक भारमल ने अकबर की स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार कर ली। अकबर की पत्नी जोधाबाई भारमल की पुत्री पुत्री थी। जोधाबाई किसकी पुत्री थी? भारमल की, जो कि आमेर के राजा थे। जोधाबाई के अन्य नाम हीरा कुंवर व मारियम उजियानी थे। भारमल का पुत्र ही भगवान दास और पुत्र मानसिंह था। भारमल का पुत्र कौन था? भगवान दास, और उसका पुत्र मानसिंह था। जो अकबर की पहली पत्नी थी वह रुकैया बेगम थी और वो हिंदाल की पुत्री थी। अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूत की कछुआओं से स्थापित किए थे। अब हम पंद्रह सौ तिरसठ में अकबर ने कौन से महत्वपूर्ण कार्य किए वह जानेंगे। पंद्रह सौ तिरसठ में अकबर ने तीर्थ यात्रा कर को समाप्त कर दिया। इसी समय अकबर ने मथुरा की यात्रा की थी। पंद्रह सौ चौंसठ में अकबर ने जजिया कर समाप्त कर दिया और बाल हत्या पर भी प्रतिबंध लगा दिया। पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में अकबर ने गोंडवाना पर अधिकार किया था और इस युद्ध में सेनापति आसफ खां था। गोंडवाना की शासिका रानी दुर्गावती थी और गोंडवाना कहाँ है? मध्य प्रदेश के जबलपुर जिले में। जो रानी दुर्गावती थी उनके पति का नाम दलपत राय और उनके पुत्र का नाम वीर नारायण था। यह सभी आपको याद रखना है।
पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में अकबर ने सती प्रथा पर रोक लगाई। इसने पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी में अधिक मदपान पर रोक लगाई। पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में स्वयं अकबर ने मेवाड़ के शासक उदय सिंह को हराकर मेवाड़ को अपने राज्य के अधीन कर लिया। इस युद्ध में उदय सिंह के दो वीर जयमल और फत्ता ने वीरतापूर्वक लड़ाई की थी। मेवाड़ को अकबर ने कब अपने अधीन कर लिया? पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी में। पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में कालिंजर के शासक रामचंद्र पर अकबर ने आक्रमण किया और इस युद्ध में सेनापति मजमू खां काकशाह था। अकबर ने पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में रणथंभौर के शासक सुरजन पहाड़ा पर आक्रमण किया था और इस युद्ध में सेनापति भगवान दास और स्वयं अकबर था। पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी में मारवा के शासक राव चंद्रसेन, जैसलमेर के शासक रावल हरिराय और बीकानेर के शासक कल्याणमल ने अकबर की स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार कर ली। पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी में मारवाड़ के शासक, जैसलमेर के शासक और बीकानेर के शासक ने अकबर की स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार कर ली। पंद्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में अकबर ने फतेहपुर सीकरी का निर्माण किया था। अकबर ने आगरा से फतेहपुर सीकरी राजधानी पंद्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में ही बनाई थी। फतेहपुर सीकरी का प्रारंभिक नाम विजय की सिटी या सीकरी सिटी था। पंद्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में ही अकबर ने गुजरात विजय की थी। अकबर ने गुजरात विजय कब की थी? पंद्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में। इस युद्ध में मुगल सेना का नेतृत्व अकबर ने किया था और उस समय गुजरात का शासक मुजफ्फर खां था। गुजरात के सूबेदार इमाद खां ने अकबर को गुजरात विजय करने के लिए आमंत्रित किया था। गुजरात विजय के बाद अकबर ने खान आजम या मिर्जा अजीज कूका को गुजरात का गवर्नर नियुक्त किया था। अकबर ने गुजरात अभियान के दौरान ही समुद्र देखा था। यहीं पर अकबर सर्वप्रथम पुर्तगाली यात्रियों से मिलता है। गुजरात विजय के बाद अकबर ने फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजे का निर्माण करवाया था। बुलंद दरवाजे का निर्माण अकबर ने कब करवाया था? गुजरात विजय के बाद। इतिहासकार स्मिथ ने गुजरात अभियान को संसार के इतिहास का सर्वाधिक द्रुतगामी अभियान कहा था। अब अकबर ने पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में कौन सी महत्वपूर्ण कार्य किए? पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में ही अकबर के समय में मोहम्मद हुसैन मिर्जा ने गुजरात का विद्रोह किया था। पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में अकबर ने मनसबदारी प्रथा लागू की थी। मुगल शासन व्यवस्था में इस प्रणाली को सर्वप्रथम अकबर ने ही लागू किया था। उस समय सबसे छोटा मनसब दस और सबसे बड़ा मनसब दस हजार हुआ करता था। जो अकबर की लगान व्यवस्था थी वह मनसबदारी प्रथा पर ही आधारित थी और यह मनसबदारी प्रथा मंगोलिया देश से ली गई थी।
पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी में अकबर ने इबादत खाने की स्थापना की थी। अकबर हर बृहस्पतिवार को फतेहपुर सीकरी में सभा भी आयोजित करता था। पंद्रह सौ चौहत्तर व छिहत्तर ईस्वी में अकबर ने बिहार व बंगाल पर अधिकार कर लिया और इस युद्ध में सेनापति मुनीम खां खान खाना था। पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में ही प्रसिद्ध हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था। हल्दी घाटी का मैदान कहाँ है? हल्दी घाटी का मैदान राजस्थान के अरावली पर्वत के निकट है। यह युद्ध अकबर और महाराणा प्रताप के बीच हुआ था, जिसमें अकबर विजय होता है। इसमें महाराणा प्रताप की जान झाला सरदार मान सिंह ने बचाई थी। इस युद्ध में मुगल सेना का नेतृत्व मान सिंह और आसिफ खान ने किया था, जबकि राजपूतों का नेतृत्व महाराणा प्रताप और हकीम खान ने किया था। पंद्रह सौ छिहत्तर में हल्दी घाटी का युद्ध होता है। जब यह युद्ध हुआ था तो उस समय महाराणा प्रताप की राजधानी कुंभलगढ़ थी। इस युद्ध के बाद महाराणा प्रताप ने डूंगरगढ़ के निकट चांवर को अपनी राजधानी बनाया और यहीं से शासन करना प्रारंभ किया। हल्दी घाटी के युद्ध के पीछे अकबर का मुख्य कारण महाराणा प्रताप को अपने अधीन लाना था, जो कि संभव नहीं हुआ था। एक बार हम महाराणा प्रताप के बारे में थोड़ी पढ़ लेते हैं। महाराणा प्रताप का जन्म 1540 ईस्वी में हुआ था। इनके पिता का नाम उदय सिंह और माता का नाम जसवंत बाई था और यह सिसोदिया राजवंश से संबंधित थे। महाराणा प्रताप की बचपन का नाम टीका था। महाराणा प्रताप के प्रिय घोड़े का नाम चेतक और प्रिय हाथी का नाम रामप्रसाद था। महाराणा प्रताप के प्रिय घोड़े का नाम क्या था? चेतक। महाराणा प्रताप की मृत्यु पंद्रह सौ संतानवे ईस्वी में एक सख्त धनुष की प्रत्यक्षा चढ़ाते हुए एक अंदरूनी चोट के कारण हो गई थी। अब हम पंद्रह सौ अठहत्तर ईस्वी में अकबर ने कौन सी महत्वपूर्ण कार्य किए वह जानेंगे। पंद्रह सौ अठहत्तर ईस्वी में अकबर ने इबादत खाने में सभी धर्मों के लोगों के प्रवेश की अनुमति दी थी और इबादत खाने को पूजा घर भी कहते थे। पंद्रह सौ उन्यासी ईस्वी में अकबर ने मजहर की घोषणा की। मजहर पर तत्कालीन इस्लामिक गुरु शेख मुबारक के हस्ताक्षर थे। इस दस्तावेज में अकबर को अमीर उल मोमिन की उपाधि दी गई थी। मजहर की घोषणा के बाद अकबर ने सुल्तान ए आदिल और न्यायप्रिय शासक उसे कहा जाने लगा था। इतिहासकार स्मिथ और बेस्टी होम ने मजहर को अचूक आज्ञा पत्र का नाम दिया था। यह सभी पॉइंट आपको मजहर के बारे में याद रखना है। पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी में अकबर ने हकीम मिर्जा को हरा काबुल पर अधिकार कर लिया। आगे चलकर अकबर ने काबुल की सूबेदारी बख्तुनिया बेगम को सौंपी। पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में अकबर ने इलाही संवत की शुरुआत की। पंद्रह सौ पचपन ईस्वी में अकबर ने अपनी राजधानी लाहौर स्थानांतरित की।
पंद्रह सौ छियासी ईस्वी में मुगल सेनापति भगवान दास व कासिम खां के नेतृत्व में यूसुफ याकूब को हराकर अकबर ने कश्मीर में विजय प्राप्त की। राजा बीरबल की मृत्यु कश्मीर के यूसुफजाई कबीलाई लोगों के विद्रोह को दबाने के कारण हो गई थी। जो राजा बीरबल की मृत्यु हुई थी वह कैसे हुई थी? यूसुफजाई कबीलाई लोगों के विद्रोह को दबाने से। पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में शासक निसार खां को हराकर अकबर ने उड़ीसा की विजय की थी और इस युद्ध में सेनापति मानसिंह था। पंद्रह सौ तिरानवे ईस्वी में अकबर ने जानी बेग को हराकर सिंध की विजय की थी और इस युद्ध में सेनापति अब्दुल रहीम खानखाना था। पंद्रह सौ बानवे ईस्वी में अकबर ने उड़ीसा विजय और पंद्रह सौ तिरानवे ईस्वी में अकबर ने सिंध विजय की थी। पंद्रह सौ पंचानवे ईस्वी में शासक पन्नी अफगान को हराकर अकबर ने बलूचिस्तान की विजय की थी और इस युद्ध में सेनापति मीर मासूम था। पंद्रह सौ पंचानवे ईस्वी में ही अकबर ने मुजफ्फर हुसैन को हराकर कंधार विजय की थी। पंद्रह सौ पंचानवे ईस्वी में अकबर ने बलूचिस्तान और कंधार की विजय की थी। कंधार युद्ध के समय सेनापति साहिब था, जबकि बलूचिस्तान विजय के सेन, के, के समय सेनापति मीर मासूम था। अब हम अकबर की दक्षिण भारत विजय के बारे में पढ़ेंगे। पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में खान देश ने स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार कर ली। उस समय खान देश का शासक अली खां था और इस युद्ध में सेनापति अली खां था। पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में दौलताबाद की शासिका चाँद बी चाँद बीबी को हराकर अकबर ने वहां अधिकार कर लिया। इस युद्ध में सेनापति मुराद, अब्दुल रहीम खान खाना, अबुल फजल व स्वयं अकबर था। सोलह सौ ईस्वी में अकबर ने अहमदनगर विजय की थी। अकबर ने अहमदनगर विजय कब की थी? सोलह सौ ईस्वी में। सोलह सौ एक ईस्वी में अकबर ने असीरगढ़ के शासक मीरन बहादुर को हराकर असीरगढ़ की विजय की थी। यह अकबर का अंतिम अभियान था और जो असीरगढ़ का किला है इसे दक्षिण भारत का प्रवेश द्वार भी कहा जाता था। अब अकबर की मृत्यु कैसे हुई? अकबर की मृत्यु अतिसार या डायरिया रोग के कारण 1605 ईस्वी में हो गई थी। अकबर का मकबरा आगरा के निकट सिकंदरा नामक स्थान पर स्थित है और अकबर अकबर के मकबरे का निर्माण जहांगीर ने 1605 ईस्वी में करवाया था। अब हम अकबर की नौ रत्नों को देख लेते हैं। अकबर के नवरत्न कौन कौन से थे? अकबर के नवरत्न थे अबुल फजल, टोडरमल, तानसेन, फैजी, बीरबल, राजा मानसिंह, अब्दुल रहीम खान खाना, फ़कीर अजरुद्दीन और मुल्ला दो प्याजा। अबुल फजल अबुल फजल ने अकबरनामा व आईने ए अकबरी की रचना भी की थी और जो अबुल फजल थे वह शेख मुबारक के पुत्र थे।
दीन ए इलाही धर्म का मुख्य पुरोहित अबुल फजल था। दीन ए इलाही का मुख्य पुरोहित कौन था? अबुल फजल। पंचतंत्र का फारसी में अनुवाद अबुल फजल ने अनवर ए शाहद नाम से किया था। अबुल फजल ने अकबर के समक्ष फर्ज इज़दी का सिद्धांत रखा था, जहां पर अकबर को आब, हवा, पानी व भूमि का समावेश बताया गया था। अबुल फजल ने अकबर को जिल्ले इलाही और फर्द ए इज़दा की उपाधि दी थी। जिल्ले इलाही का अर्थ होता है खुदा की परछाई और फर्रे ए इज़दी का अर्थ होता है खुदा से निकलने वाली रोशनी। 1602 ईस्वी में सलीम अर्थात जहांगीर के निर्देश पर दक्षिण से आगरा की ओर आ रहे अबुल फजल की रास्ते में वीर सिंह बुंदेला सरदार ने हत्या कर दी। अबुल फजल की हत्या किसने की थी? वीर सिंह बुंदेला ने। अब हम टोडरमल के बारे में पढ़ेंगे। अकबर के दरबार में आने से पहले टोडरमल शेर शाह का एक दरबारी मंत्री था। अकबर की भूमि संबंधित सुधारों का श्रेय टोडरमल को जाता है। टोडरमल ने 1580 ईस्वी में दहसाल बंदोबस्त की व्यवस्था लागू की थी। दहसाल बंदोबस्त जब्ती प्रणाली से ही विकसित हुई थी। टोडरमल अकबर का प्रधानमंत्री पंद्रह सौ बयासी ईस्वी में बना था और टोडरमल की मृत्यु पंद्रह सौ नवासी ईस्वी में हो जाती है। अब हम तानसेन के बारे में पढ़ेंगे। तानसेन का जन्म 1506 ईस्वी में ग्वालियर में एक ब्राह्मण परिवार में हुआ था। इनका वास्तविक नाम रामतनु पांडे था। अकबर ने तानसेन को कंठाभरण वाणी विलास की उपाधि दी थी। तानस अकबर ने तानसेन को कौन सी उपाधि दी थी? कंठाभरण वाणी विलास की। तानसेन ने रागमाला, संगीतकार और गणेश स्तुति नामक कृतियों की रचना की थी। तानसेन मानसेन की विधवा मृगनयनी से शिक्षा प्राप्त की थी। तानसेन ने किससे शिक्षा प्राप्त की थी? मानसेन की विधवा मृगनयनी से। तानसेन पहले पूर्व रीवा के राजा रामचंद्र देव के राज्यस्थल में रहते थे, फिर उसके बाद यह अकबर की दरबारी कवि बन गए। अब हम फैजी और मानसिंह के बारे में पढ़ेंगे। अकबर का दरबारी राजकवि फैजी था। फैजी अबुल फजल का बड़ी भाई था। फैजी ने नल दमयंती कथा का अनुवाद फारसी में सहेली नाम से किया था और जो मानसिंह थे उसे अकबर ने अमीर उल उमरा की उपाधि दी थी। आमेर के राजा मानसिंह को अकबर ने अमीर उल उमरा की उपाधि दी थी। अब हम अकबर के नवरत्न बीरबल के बारे में पढ़ेंगे। बीरबल का असली नाम महेश दास था। भगवान दास ने बीरबल को अकबर से मिलवाया था। किसने बीरबल को अकबर से मिलवाया? भगवान दास ने। अकबर के नवरत्नों में से बीरबल अकबर को सबसे अधिक प्रिय थे। अकबर ने बीरबल को कविराज, कवि प्रिय और राजा की उपाधि दी थी। अकबर ने पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में बीरबल को न्याय विभाग का प्रमुख भी नियुक्त किया था।
अब्दुल रहीम खान खाना। अब्दुल रहीम खान खाना ने तुजुक ए बाबरी या बाबरनामा का फारसी में अनुवाद किया था। इनको खान खाना की उपाधि अकबर ने प्रदान की थी और यह बैरम खां के पुत्र थे। अब्दुल रहीम खान खाना को खान खाना की उपाधि किसने दी थी? बैरम खां ने। अब हम अकबर द्वारा किए गए निर्माण कार्यों को देख लेते हैं। अकबर ने हुमायूं का मकबरा, आगरा का लाल किला, फतेहपुर सीकरी में शाही महल, पंचमहल, बुलंद दरवाज़ा, जोधाबाई का महल, इबादत खाना, इलाहाबाद का किला और लाहौर के किले का निर्माण करवाया था। हुमायूं का मकबरा दिल्ली में है, आगरा का लाल किला उत्तर प्रदेश के आगरा में है, पंचमहल उत्तर प्रदेश में है, बुलंद दरवाज़ा भी उत्तर प्रदेश में है और जोधाबाई का महल उत्तर प्रदेश में स्थित है। जोधाबाई का महल कहाँ है? उत्तर प्रदेश के फतेहपुर सीकरी में। यह सभी अकबर ने निर्माण करवाए थे। अब हम अकबर के बारे में कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को पढ़ लेते हैं। अकबर की रसोई घर का प्रधान हकीम हुक्का था। अकबर की रसोई घर का प्रधान कौन था? हकीम हुक्का। संगीत कला की दृष्टि से बादशाह अकबर का शासन सर्वोच्चम था। अकबर ने दसवंत को साम्राज्य का अग्रणी कलाकार बताया था। अकबर ने जो दसवंत थे उनको साम्राज्य का अग्रणी कलाकार बताया था। अकबर के समय में सर्वोच्च चित्रकार बसावन को माना जाता था। अकबर के समय में ही रूप चित्रकारी की शुरुआत हुई। रूप चित्रकारी की शुरुआत कब हुई थी? अकबर के समय में। अकबर के दरबार के प्रसिद्ध चित्रकार अब्दुल समद थे। अकबर के दरबार के प्रसिद्ध चित्रकार कौन थे? अब्दुल समद। अकबर की अधीनता स्वीकार करने वाले प्रसिद्ध राजा संगीतकार राज राजा बाज बहादुर थे। अकबर की अधीनता स्वीकार करने वाले प्रसिद्ध राजा संगीतकार बाज बहादुर थे। अकबर के शासनकाल में प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन, बाज बहादुर, बाबा रामदास और बैजू बावरा थे। अकबर नक्कारा या नगाड़ा यंत्र बजाता था। अकबर कौन सा यंत्र बजाता था? नक्कारा या नगाड़ा। अकबर ने अनुवाद विभाग की स्थापना भी की थी। अकबर ने कौन से विभाग की स्थापना की? अनुवाद विभाग। अकबर के काल को हिंदी साहित्य का स्वर्णिम काल कहा जाता है। हिंदी साहित्य का स्वर्णिम काल किसके काल को कहा जाता है? अकबर के काल को। दीवाने वजीरत एक कुल नामक नए पद की स्थापना अकबर ने की थी। अकबर ने हरविजय सूरी को जगत गुरु की उपाधि दी थी। जो हरविजय सूरी थे उन्हें उनको अकबर ने जगत गुरु की उपाधि प्रदान की थी। इसके अलावा अकबर द्वारा मोहम्मद हुसैन कश्मीरी को जरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था। अब्दुल कलाम को शीरी कलम की उपाधि से अलंकृत किया गया था, जबकि नरहरि को महापात्र की उपाधि दी गई थी। अकबर के काल में नकीम खां, अब्दुल कादिर बदायूनी और शेख सुल्तान ने रामायण और महाभारत का फारसी में अनुवाद करवाया था। महाभारत का फारसी नाम रज्जनामा रखा गया था, जिसका अर्थ होता है युद्धों की पुस्तक। अकबर कर अकबर पर सर्वाधिक प्रभाव हिंदू धर्म का था। सिखों के चौथे गुरु रामदास को अकबर ने अमृतसर में मंदिर निर्माण के लिए 500 बीघा जमीन दान की थी। अकबर के समकालीन प्रसिद्ध सूफी संत शेख सलीम चिश्ती थे। इन्हीं के आशीर्वाद से अकबर के पुत्र सलीम का जन्म हुआ था। अकबर ने संत मुनीरुद्दीन चिश्ती की दरबार का दो बार पैदल यात्रा भी की थी। अकबर द्वारा बनाई गई पंचमहल इमारत का नक्शा बौद्ध विहार की तरह था। पंचमहल को पत्थरों के सपनों के रूप में भी जाना जाता है। अकबर द्वारा बनाई गई सर्वश्रेष्ठ इमारत फतेहपुर सीकरी में पाई जाती है। अकबर ने करीब पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में इलाहाबाद शहर में किले की नींव रखी। अकबर ने जब यहाँ पर नया शहर बसाया तब उसने इसका नाम अल्लाह से इलाहाबाद कर दिया। अकबर के शासनकाल में पुनर्गठित केंद्रीय प्रशासन तंत्र के अंतर्गत सैनिक विभाग का प्रमुख मीर बख्शी था। अकबर के शासनकाल में सैनिक विभाग का प्रमुख कौन था? मीर बख्शी। जब्ता प्रणाली अकबर की ही उपज थी। अकबर ने अपने साम्राज्य को पंद्रह सूबों में विभाजित किया था। अकबर ने अपने साम्राज्य को कितने सूबों में विभाजित किया? पंद्रह। अकबर के समय राजस्व राजस्व एक बटे तीन भाग निर्धारित था और अकबर ने ही घोड़ा दागने व हुलिया लिखने की प्रथा का पुनः प्रारंभ करवाया था। Thanks for watching. दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। इसके साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमारे इस वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ को हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।